उना में आए दिन लूट पाट की गटना अब देखने को मिल रही है अबे कुछ दिन पहले ही एक महिला का पैसो से बरा पर्स लेकर यूबक भाग जाता है और आज फिर जिला उना में जब एक महिला अध्यापक एटियम से पैसे निकाल रही थी अब एक शातिर एटियम में दाखिल हो जाता है और महिला का एटियम लेकर मोके से भागने लगता है लेकिन महिला दोरा शोर मचाने के बाद लोगों दोरा उसे पकड़ लिया जाता है और फिर उस शातिर को पुलिस के हवाले कर दिया गया है उना में आए दिन लूट पार्ट की गटना अब देखने को मिल रही है अभी कुछ दिन पहले भी एक महला को पैसों से बरा परस लेकर युबक बाग जाता है और आज फिर से जिला उना में जब एक महला अध्यापक एटियम से पैसे निकाल रही थी तब ही एक शातिर एटियम में दाखिल हो जाता है और महला का एटियम लेकर मोके से भागने लगता है लेकिन महला द्वारा शोर मचाने के बाद लोकों द्वारा उसे पकड़ लिया जाता है और फिर उस सातिर को पुलिस के हवाले कर दिया है महला की माने तो उसने एटियम से पहले 10,000 रुपे निकाले और फिर दूसरी बाद 10,000 रुपे निकालने लगी तबी एक यूबक आकर एटियम से उसका कार्ड लेकर बाग जाता है महला का आरोप है कि उसके 10,000 रुपे भी उस शातिन ने बहां से चुराए हैं बही महला के माने तो उसने गर की खरीदारी के लिए ये पैसे निकालने यहाँ पर आई थी. बही पुलिस ने महला की शिकायत के आदार पर मामला दर्स कर जांच शुरू कर दी है और आगे की कारेवाई में पुलिस जुट गई है. आज पुलिस थाना उन्ना में एक औरत की तरफ से एक शिकायत दर्च की गई है कि जब वो एटम से पैसे निकाल रही थी बिद्रॉ कर ले थी तो एक आदमी जो आया और उसने उससे एटम चीनने की कोशिश की इस वीच पबलिक ने उसको पकड़ाया और पुलिस को हैंड़ जब एक बाद